हमारे YouTube channel health online में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज हम आपको इस वीडियो में चर्म रोग, स्किन एलर्जी के कुछ घरेलू उपायों के बारे में बताएंगे। एलर्जी कई प्रकार की होती है। इस तरह के सभी रोग परेशान करने वाले होते हैं। इन रोगों का यदि ठीक समय पर इलाज न किया जाए तो परेशानी बढ़ जाती है। त्वचा के पीछे कुछ रोग ऐसे होते हैं जो अधिक पसीना आने की जगह पर होते हैं, दाद या खुजली, परंतु मुख्य रूप से दाद, खाज और कष्ट कुष्ठ रोग मुख्य हैं। इनके पास दूसरे लोग बैठने से भी घबराते हैं, परंतु इतना परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। इन रोगों में ज़्यादातर साफ सफाई रखने की ज़रूरत होती है, वरना ये खुद आपके ही शरीर को जल्द से जल्द फैल सकते हैं तथा आपके द्वारा इस्तेमाल की गई चीज़ों अगर दूसरे लोग इस्तेमाल करते हैं तो उन्हें यह रोग लग सकता है। ये रोग रक्त की अशुद्धियों से होता है। दाद, खाज, खुजली हो जाए तो उस स्थान पर उपचार करें। दोस्तों, दांत, खाज, खुजली, चर्म रोग का उपचार के लिए आप तुलसी का प्रयोग कर सकते हैं। तुलसी के तेल बनाकर आप चर्म रोग का इलाज कर सकते हैं। जड़ सहित तुलसी का हरा भरा पौधा लेकर धो लें, इसे पीसकर इसका रस निकाल लें। आधा की पानी, आधा की तेल डालकर हल्की आंच पर पकाएं। जब तेल रह जाए तो छानकर शीशी में भर लें और इसे नियमित रूप से अपने शरीर पर लगाते रहें। इससे आपका चर्म रोग बिल्कुल दूर हो जाएगा। इसे सफ़ेद दाग भी लग, लगाएं। इस सब इलाज के लिए धैर्य की ज़रूरत है, कारण ठीक होने के समय ठीक होने में समय लग सकता है। सफ़ेद दाग में नीम एक वरदान है। कुष्ठ रोग का इलाज नीम जितने करीब होगा उतना ही फायदा होगा। नीम लगाएं, नीम खाएं, नीम पर सोएं, नीम के नीचे बैठें। यूनी कुष्ठ रोग के व्यक्ति जितना संभव हो सके नीम के नज़दीक रहें। नीम के पत्ते पर सोएं, उसकी कोमल पत्तियां निबोलियां चबाएं, रक्त की अशुद्धियां होंगी, अंदर से त्वचा ठीक होगी, जिससे आप स्वस्थ हो सकोगे और इस रोग को जड़ से ख़त्म कर सकोगे। धन्यवाद दोस्तों, अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर करना और हमारे चैनल health online को सब्सक्राइब कर लेना ताकि आगे आने वाली वीडियो आप तक पहुंच सके। धन्यवाद।